हेलो एं वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल सो आज का हमारा टॉपिक होगा हाउ टू फाइंड जेस्टेशनल एज एंड एक्सपेक्टेट देट ओफ डिलिवरी बाई लास्ट मेंस्ट्वल पीरिड सो एक्सपेक्टेट डेट ओफ डिलिवरी क्या है और यह सब चीजी क्य पहले मैं इस सब के बारे में आपको बताऊंगी सो जस्टेशनल लेज पहले बात करेंगे आखिर क्या होता है जिस्टेशनल एज वो टाइम पीरिड होता है जितने में जो बेबी है वो वूम के अंदर ग्रो कर रहा है यानि कि जिस दिन से इंप्लांटेशन हुआ है तब स कि किस दिन expect किया जा रहा है कि baby deliver out होगा और यह ADD normal cases में हम लोग मानते हैं कि अगर कोई complication हो जे तो हो सकता है ADD change हो जाए या फिर पहले ही उसको operate करके या फिर normally deliver out किया जाए बट normally अगर कोई कोई भी complication नहीं है या फिर कोई भी ऐसा factor नहीं है जिसके वज़े से ADD अल्टर हो तो यूश्वल हमारी एक्सपेक्टर डेलिवरी सेम रहती है कि दिन लास्ट आता है है LMP so LMP क्या होता है last menstrual period last menstrual period का मतलब होता है कि जब भी लास्ट टाइम उस female को periods हुए है तो उसका जो first day होता है वहां से हम लोग last menstrual period का उसकी datings marking करते हैं तो यह था इन तीनों के बारे में now will come कि how to find out EDD with the help of LMP अब हम लोग कैसे find करेंगे कि expected date of delivery क्या है with the help of last menstrual period so हमने यहाँ पर suppose कर लिया है कि last menstrual period जो हमारा था वो था 24 January 2020 तो इसको निकालने के एक बहुत ही आसान तरीका है बस आपको एक काम करना है कि जो भी आपकी date है उसमें प्लस 7 करना है यानि कि साथ दिन जोडने है और जो महिना होता है उसमें 9 months जोडने है यहाँ पर हमने वही किया है expected date of delivery को हमने लिख दिया उसके बाद जो भी days थे उसमें plus 7 किया है और months में plus 9 तो इसको plus करने से में मिला 31 और इसको plus करने से में मिला 10 तो total हमारा आ गया 31st October 2020 यह था हमारा पहला example अब हम दूसरे example की बात करेंगे जिसमें किये है 8 of April 2020 तो अगर 8 April 2020 को female का last menstrual period था तो हम उसका EDD कैसे निकालेंगे उसी तरह से date में plus 7 मतलब आपको 7 दिन जोडने है 9 महिने जोडने है और जो result उसको लिखना है EDD में तो हमने यहाँ पर इसमें 7 दिन जब जोड़े ता 15 आया बट इसमें जब हम जोड़ेंगे तो वो actually में 13 आएगा अब क्योंकि सिर्फ 12 महिने होते हैं तो हम 13 को 12 के बाद एक और जोड़ेंगे यानि कि first month ले लेंगे और क्योंकि यहाँ से अब वो पीछे चला गया तो एक additional month था इसलिए हमने इसको पीछे कर दिया आप इस बात को शाद समझ रहे होंगे कि क्योंकि 13 नहीं होता है 12 के बाद एक आएगा इस वज़े से हमने यहाँ पर एक साल में बढ़ा दिया है गिंती यानि कि 2020 की जगा अब आएगा 2021 ऐसी हमारा तीसरा एक्जामपल है जिसमें हमने डेट ली है 29 मार्च 2020 तो अगर 29 मार्च 2020 को किसी फीमेल का last menstrual period था तो उसमें हम EDD निकालने के लिए वही सेम प्रोसेस करेंगे हमने प्लस 7 इधर किया प्लस 9 मन्त में किया और उसका result find out करेंगे तो अब क्योंकि 29 है तो 29 के बाद आया 30, 31 उसके बाद आपको 31 के बाद आगे जाना होगा 1, 2, 3, 4 तो यहाँ पे इस तरह से आपको एक डेट मिल गए जो थी 4 क्योंकि आप यहाँ पे एक महिना आपने आगे बढ़ा लिया है तो आप यहाँ पे भी उस एक महिने को जोड़ दोगे अब आगे 4 प्लस 9 जो कि फिर आएगा 13 तो 13 में 12 के बाद आपको फिर एक महिना जोड़ना है उसके बाद जो एक महीन आपने क्योंकि इधर जोड़ा तो आपको फिर से एक इधर जोड़ना पड़ेगा जो कि आएगा 2021 I hope आप इन बातों को समझ पा रही होंगे एक बाद मैं इस example को फिर से clear करूँगी 29 में अगर आप 7 जोड़ोगे क्योंकि जो मन्त होगा वो 31 का है अब आप इसको अगर यहां पर जोड़ोगे तो यह आएगा 29 प्लस 7 जो की होता है 29, 30, 31 अब उसके बाद हमारा दूसरा महिना शुरू हो जाएगा इसलिए 1 के बाद हम लोग इसके दूसरा महिने में शुरू कर देंगे 1, 2, 3, 4, 5 तो यहां पर आपकी वैल्यो आगई 5 अब क्योंकि हम यहां पर दूसरा मन्त ले चुके हैं इसलिए हमें जरूरत है यहां पर भी हम दूसरे मन्त को ही कंसीडर करें अब यहां यह तीन नहीं बलकि आटोमाटिक यहां पर चार हो चुका है विकाज हमने यहां से एक मन्त को आगे बढ़ा दिया तो यहां पर भी हम वही करेंगे 4 प्लस 9 जो कि होता है 13 अब 13 के लिए हमें फिर वही करना पड़ेगा हमें एक अलग साल में जाना पड़ेगा तो यहाँ पर हमें अलग साल में गए और 1 को ले कि आए अब क्योंकि यहाँ में एक अलग साल में जा चुके हैं तो इसकी value आएगी 21 I hope आपको यह चीज समझ में आई होगी अब हम देखेंगे how to find a gestational age with the help of LMP तो यहाँ पर क्या होता है कि gestational age हम दोनी चीज़ों में निकालते हैं weeks में as well as months में तो हम इसका भी example लेते हैं suppose हम यहाँ पर LMP मानते हैं 2 January 2020 तो हम इसके लिए क्या करना होता है मैं आज की date लेनी होती है टुडेश डेट और उसमें से इसको माइनस करेंगे अब वो कैसे करेंगे जैसे यह January की date थी तो January, February, March, April, माई और इस समय माई चल रहा है तो उससाब से हमने यहाँ पर सारे माईने एक तरीकी से लिख लिए इन्होंने date दी है 2 तो अब हम January में कुल 31 days होते हैं तो हम 31 से 2 माइनस कर देंगे तो आएका 29 days ऐसी February 29 days थे, March में 31, April 30 और आज क्योंकि 5 तारिक है तो माई में 5 दिन उसके बाद इन सब को आपस में सम कर देंगे तो इन सब का जो हमारा total days निकल के आएगा वो होगा 124 days अब हमें क्या करना है, हमारे पास ये total days में period आगिया अब हमें अगर इस day को week में convert करना है तो हमें divide करना होगा उसे 7 से क्योंकि एक हफ़ते में 7 दिन होते हैं तो हम जब इसको divide करेंगे तो हमारे पास value आएगी 17.6 weeks उसी तरह से जब हमें months में इसको करना होगा तो month में कैसे करेंगे, हमें यही same value लेनी है 1.24 और divide कर देना है 30 से तो उससे value आएगी 4.1 month यानि की 4 महिने और 1 हफता pregnancy वहाँ पे show होगी अब हम अपना दूसरा example लेते हैं हमने फिर आज की date ली है और अपना LMP ले लिया है LMP हमने यहाँ पर support किया है 9, 8, 2019 यहाँ पर भी हमें same करना है 8 क्योंकि August होता है तो August, September, October, November, December, January, February, March, April, May तो हमें यहाँ पर क्या करना है 31 का महिना था हमने minus कर दिया 9 को 9 minus करने के बाद हमें मिला 22 September के लिए लिखा 30, 31, 30, 31, 31, 29, 31, 30 और May में क्योंकि आज 5 तारीक लिए सिर्फ 5 दिन जोड़े है तो जब हम इन सारे days को calculate कर लेंगे प्लस कर लेंगे तो हमारे पास एक total value आएगी जो total number of days होंगे वो होंगे 270 days मतलब कुल मिलाखी इतने days की pregnancy है अब हमें यहाँ पर क्या करना है to find out the weeks इसका week find out करने के लिए हमने जो total days थे उसको divide कर दिया 7 से तो हमारे पास value आई 38.5 weeks और जो months में अगर हम इसको करेंगे तो हमने यहाँ पर वही किया है कि 270 को divide कर दिया है 30 से जिसकी value आई 9 इसका मतलब complete 9 month pregnant है female so I hope आपको यह चीज समझ में आया होगी और आप समझ पाए होंगे कि how to find out expected date of delivery and gestational age with the help of LMP so I hope आपको यह समझ में आया हो till then thank you